उसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए दिल्ली पबलिक स्कूल सराई के प्रांगण में 72 वां गंतंत्र दिवस हर्शोलास के साथ मनाया गया और तिरंगा फेहराया गया स्कूल के निदेशक राजू खान ने चात्रों, अभिवावकों और गर्मान्य लोगों की मौजूदगी में जंडो तोलन की रसमदा की और जंडे की सलामी दी उसके बाद चात्र चात्राओं ने देश भक्ती गीतों पर नित्य और प्रजातंत्र दिवस के महत्व पर सिंग, प्रियंका कुमारी, सुहानी कुमारी और रोश्नी परवीन का नाम उलेक निय रहा। भाशन में रामिशा खान और आचल कुमारी का प्रदर्शन सराहनी रहा। बच्चों की प्रतिभा का प्रशंसा करते हुए राजू खान ने कार्यक्रम को सराहा है। अंत में बारे दब जया बाता जना ना मंगल दायकी जया है भागयों भी भागयों की बाता जया है जया है जया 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 जय अजहते सिल्पाइब करुम हमें से जीट से एड़ीयों कि उतनलें जीट से खिणित मेंने उतनलें शोच्ट मुंष्म थाम के सस्टोर वे जीट से जीट से आएट!! ऑग ज़ित से अधकन finished कि अड़ी नवीं जड़ीजिश्ट रिस्प्तिश्टिश्टिय अज़ीज्टिश्स अजबते अट्री जड़ीज दैंटों। अजल झाल विट्टीश में धिजए अफ्तिवेत्व में इपक्राइब्ट सुन्साटियों। On 26 November 1949, the Drafting Committee was formed and Dr. V. R. Amweskar was affected as the Chairperson of the Committee and thus the Constitution came into existence. We become a republic country where the citizens of the country hold the supreme power to elect representatives. Constitution gives all of us the same rights despite differences of religion, color, languages, etc. The preamble of our Constitution reads like a poem on democracy. It contains a philosophy on which the entire Constitution has been built. This is the soul of our Indian Constitution which reads, We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and words be. I call it a lot.